नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का T L T tour guide में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अल्मोड़ा के टॉप टेन टूरिस्ट प्लेस के बारे में, जहां आप घूमने का मजा ले सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं अल्मोड़ा में घूमने की जगहों के बारे में। नंबर टेन, कटारमल सूर्यदेव मंदिर, जिसे बारह आदित्य मंदिर भी कहा जाता है और कटारमल अल्मोड़ा से लगभग सोलह किलोमीटर दूर स्थित है। और यह मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध है, जिनका दर्शन करने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। और कटारमल मंदिर को कुमाऊं में एकमात्र सूर्य मंदिर होने का गौरव प्राप्त है। नंबर नाइन, नंदा देवी मंदिर। इस मंदिर में माता दुर्गा का अवतार विराजमान है और समुद्र तल से अठहत्तर सौ सोलह मीटर की ऊंचाई पर स्थित यह मंदिर चंदवंश की इष्ट देवी मां नंदा देवी को समर्पित है। और कई हिंदू तीर्थ यात्रा के धार्मिक रूप में इस मंदिर की यात्रा करते हैं, क्योंकि नंदा देवी को बुराई के विनाशक और कुमूड़ के धुमंतु के रूप में माना जाता है। और यह मंदिर शिव की बाहरी ढलान पर स्थित है, जिनको आपको दर्शन अवश्य करना चाहिए। नंबर एट, दूनागिरी मंदिर, जो एक हिंदुओं का प्रसिद्ध मंदिर है और यह द्रोणा पर्वत की चोटी पर स्थित है। मां दूना को द्रोणगिरी के नाम से भी जाना जाता है और इस मंदिर का नाम उत्तराखंड के सबसे प्राचीन व सिद्धपीठ मंदिरों में गिना जाता है, क्योंकि वैष्णो देवी के बाद उत्तराखंड के कुमाऊं में दूसरा वैष्णो शक्तिपीठ है। और यह अल्मोड़ा जिले के द्वाराहाट क्षेत्र से लगभग पंद्रह किलोमीटर दूर है। और यदि आप अल्मोड़ा की यात्रा पर जा रहे हैं तो इस जगह घूमना ना भूलें। नंबर सेवन, झूला देवी मंदिर, जो अल्मोड़ा जिले के चौबटिया गार्डन के निकट रानीखेत से लगभग सात किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक लोकप्रिय एवं पवित्र धार्मिक मंदिर है। और यह मंदिर मां दुर्गा को समर्पित है, जिसे झूला देवी के रूप में नामित किया गया है। और स्थानीय लोगों के अनुसार यह मंदिर सात सौ वर्ष पुराना है। और रानीखेत में स्थित झूला देवी मंदिर पहाड़ी स्टेशन पर एक आकर्षण का स्थान है और यहाँ दर्शन करने के लिए बहुत से पर्यटक आते रहते हैं। और हाँ, यदि आप किसी भी जगह का ऑनलाइन टिकट बुक करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में अच्छी अच्छी साइट का लिंक दिया हूँ, जिसकी मदद से आप सस्ती से सस्ती प्राइस में होटल, बस, प्लेन और ट्रेन तथा टूर पैकेज बुक कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं नंबर सिक्स, जीरो पॉइंट, जो अल्मोड़ा के खूबसूरत आकर्षण में से एक वन्यजीव अभ्यारण्य का परिषद बिंदु है। और यहाँ जाने के लिए अभ्यारण्य परिषद में लगभग एक किलोमीटर की पैदल यात्रा करनी पड़ती है। और जीरो पॉइंट तक पहुँचने के लिए ट्रैकिंग एक शानदार गतिविधि है, जो कि यहाँ के खूबसूरत नज़ारों के साथ साथ प्राकृतिक सुंदरता को बयां करती है। नंबर फाइव, डियर पार्क, जो अल्मोड़ा से लगभग चार किलोमीटर दूर प्रकृति और वन्यजीव प्रेमियों के लिए शानदार डेस्टिनेशन के रूप में प्रसिद्ध है। और डियर पार्क का सबसे प्रमुख आकर्षण देवदार के हरे भरे वृक्ष हैं और उनके बीच घूमते हुए हिरण, तेंदुआ और काले भालू जैसे जानवर इसकी खूबसूरती को देखने लायक बना देते हैं और यही देखने पर्यटक यहाँ घूमने के लिए आते हैं। नंबर फोर जलना, जो एक छोटा सा पहाड़ी शहर है और यहाँ अल्मोड़ा से लगभग तीस किलोमीटर दूर एवं सोलह सौ पचहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित और कुटुम्बरी देवी मंदिर एवं बनारी देवी मंदिर के करीब है, जहां पूरे भारत में लाखों लोग दर्शन के लिए आते हैं। और यह जगह घूमने के लिए बहुत ही लोकप्रिय है क्योंकि आधुनिक जीवन की भागदौड़ से बहुत दूर है। और यहाँ चार सौ अस्सी से अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ एवं तितली संग्रह से भरे जंगल पाए जाते हैं। नंबर थ्री गोविंद बल्लभ पंत संग्रहालय, जिसे राज्य संग्रहालय के रूप में भी जाना जाता है और यहाँ अल्मोड़ा बस स्टैंड के सामने स्थित है। और इस संग्रहालय का नाम गोविंद बल्लभ पंत जी बी पंत के नाम पर रखा गया है। और यहाँ अलग अलग प्रकार की ऐतिहासिक चीज़ें भी शामिल हैं जिन्हें आप देख सकते हैं और आसपास के जगहों पर घूमने का मजा भी ले सकते हैं। Number two Ujjwal bright end corner, जो एक विशेष बिंदु है जहाँ से हिमालय के अविश्वसनीय दृश्य देख सकते हैं और सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय यह जगह काफ़ी शानदार हो जाती है क्योंकि प्राकृतिक स्वर्ग और शाम को बर्फीली चोटियों के साथ लुका छिपी खेलने का एक अद्भुत दृश्य पेश करता है। और हिमालय की चोटियों में त्रिशूल, नंदकोट, नंदा देवी इत्यादि को प्रदर्शित करता है। और यदि आप अल्मोड़ा जा रहे हैं तो इस जगह को जरूर विजिट करें। Number one Almora hill station, जो भारत के उत्तराखंड राज्य का एक शहर और शानदार हिल स्टेशन है, जो घोड़े के पैरों की नाल आकार का प्रतीत होता है और अल्मोड़ा शहर के मध्य दो नदियों का बहाव है। और यहाँ हिल स्टेशन समुद्र तल से सोलह सौ अड़तीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और अल्मोड़ा की आकर्षक सुंदरता, हिमालय का दृश्य और पहाड़ों की वादियों को देखकर आप लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती है और तभी तो यहाँ पर्यटक घूमने के लिए आते हैं। तो दोस्तों और भी ऐसे अल्मोड़ा में बहुत से जगह हैं जहाँ आप घूम सकते हैं, जैसे कि adventure sports, river rafting, Boden memorial, Methodist church आदि जगह हैं जहां आप घूमने का मजा ले सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को इसी पर विराम देते हैं और यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।